हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड। एपिसोड 78 हरे रंग की खंडनुमा हवेली। अब तक, इस कहानी में हमने अब तक देखा कि वो वहाँ मौजूद एक कंप्यूटर के सामने जाके बैठ जाता है। वो उस कंप्यूटर में कुछ करने लगता है। इस वक्त उसकी उंगलियाँ उस कंप्यूटर के कीबोर्ड पर तेज़ी से चल रही थी। थोड़ी ही देर में उसकी जो चाहिए था ये उसके सामने था, जिससे उसके चेहरे पर एक डेविल स्माइल आती है, पर उसके चेहरे पर मास्क होने से किसी को भी उस बारे में कुछ भी पता नहीं चला। अब आगे, शिव ने कंप्यूटर पर कुछ किया, उसके बाद सारे कंप्यूटर पर फिर से के के की लोकेशन शो होने लगी। वो इस वक्त जहाँ से गायब हुआ था उसी जगह से फिर से कपूर मेंशन की तरफ़ जा रहा था। शिव भी वहाँ मौजूद ऑफिसर को अपना काम समझकर वहाँ से फिर से सिंघनिया मेंशन की तरफ़ चला गया। एस आर विला, रणविजय रॉय यानी कि आदित्य और श्रेया के डैड को होश आ गया था। होश में आने के बाद उनका सामान अपनी वाइफ से हो गया, यानी कि सियाजी अपनी वाइफ को अपने सामने ज़िंदा देख उनकी आँखें नम हो गई। वो बेहद खुश थे। तभी उनको अपनी बेटी श्रेया के बारे में भी पता चला। अपने बिछड़े हुए परिवार से मिलकर वो बेहद खुश हुए। उनकी हालात भी धीरे ठीक हो रहे थे। दशमलव दो साल से कोमा में बाद वो चल नहीं पा रहे थे। अभी किसके सहारे की ज़रूरत थी? कुछ मंथ की एक्सरसाइज के बाद वो फिर से पहले जैसे होने वाले थे। रणविजय को होश में आने के बाद आदित्य पहले उनको हॉस्पिटल लेके गया। वहाँ जाके उनके सारे चेकअप किए गए। उसके बाद जब सब नॉर्मल आया तब जाके सबने राहत की सांस ली। उसके बाद वो सब एसआर विला न जाके मेहरा मेंशन चले गए, क्योंकि एसआर मेंशन शहर से बेहद दूर था, इसलिए सियाजी को अपने ऑफ़िस में जाने के लिए काफ़ी लंबा सफ़र तय करना पड़ेगा और श्रेया का भी कॉलेज थोड़े ही दिन में स्टार्ट होने वाला था, तो सब मेहरा विला चले गए। ऐसे ही दो दिन निकल गए थे। इन दो दिनों में श्रेया और उसके डैड की काफ़ी जमने लगी थी। श्रेया की मॉम अपने परिवार को फिर से एक साथ हंसता मुस्कुराता देखकर खुश थी। शिव को इंडिया आए हुए दो दिन हो गए थे, पर अब तक वो श्रेया से मिलने नहीं आया था। उसको पता था श्रेया हिमालय से जब की आ चुकी है, पर वो अपने काम में इतना बिज़ी हो गया था कि उसको समय ही नहीं मिल रहा था। के के की लोकेशन हर पल बदल रही थी। वो एक जगह गायब होता और दूसरी जगह पर पाया जाता। शिव काफ़ी कंफ्यूज हो गया था और साथ में ही उसकी टीम। उनके पास अब सिर्फ़ छह दिन ही बचे थे इस मिशन को नाकामयाब करने के लिए, इसलिए उनको सबसे पहले के के को पकड़ना था, पर वो हर वक्त उनको चकमा दे रहा था। वैसे भी उन लोगों का उस वायरस के पीछे भागना कोई काम का नहीं था, क्योंकि वो वायरस भले ही इंडिया के पाँच सिटी में प्लांट किया जाए, उसको एक्टिवेट सिर्फ़ और सिर्फ़ के के ही कर सकता था। ये बात शिव और उसकी टीम अच्छी समझ गए थे। इधर के के जो दो दिन पहले जब वो इंडिया आया था तब वो किंग्स प्लेस नाम की उसकी हवेली में गया था। वो वहाँ से कभी बाहर ही नहीं आया था, वो तो अभी भी उसी सीक्रेट रूम के अंदर था, पर इस बात का पता शिव और उसकी टीम को नहीं था, जो डुप्लीकेट के के बनकर बाहर गम रहा था। शिव और उसकी टीम का सारा ध्यान उस पर ही था, उसके हर एक मोमेंट पर। और इधर सीक्रेट रूम में के के अपने काम को अंजाम दे रहा था। के के उस टनल से होकर जंगल के बीचों बीच आ गया था।
टनल के दूसरे साइड के गेट को खोलकर वो जंगल में बने एक खंडनुमा हवेली में एंटर करता है, जिसके बारे में आज तक किसी को नहीं पता था। ये खंड हरे रंग का था, जिस वजह से ये ऊपर से भी किसी को पहचान में नहीं आती थी। जंगल बेहद ही घना था, जिस वजह से ये खंडनुमा हरे रंग की हवेली मुश्किल से ही किसी के नज़र में आती थी। के के उस हवेली के सीधा एक कमरे में पहुँच जाता है। वो उस कमरे से होकर उस हवेली के हॉल में कदम रखता है, जहाँ पर पहले से ही कबीर और उसके साथ और भी कई लोग बैठकर के के का ही इंतज़ार कर रहे थे। जब सबको किसी के कदमों की आहट सुनाई देती है तो सबकी ध्यान उस तरफ़ जाता है तो उनको ब्लैक कलर का बिज़नेस सूट पहने, आँखों पर ब्लैक गॉगल और चेहरे पर ब्लैक मास्क के साथ के के अंदर आते हुए दिखता है। सब के के को उसके मास्क में लगे लोगों से पहचान जाते हैं। के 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 मास्क पे बड़े ही स्टाइलिश लेटर में के के का सिंबल बंद था, जो दिखने में बेहद ही आई कैचिंग और अट्रैक्टिव था। ये मास्क के के सिर्फ़ अपने अंडरवर्ल्ड में ही यूज़ करता था। के के को वहाँ देख के सब अपनी जगह से खड़े होके उसको ग्रीट करते हैं। के के बस अपना सर हिल के उन सब के बीच में से किसी राजा की तरह चलते हुए अपने सिंहासन पर बैठ जाता है। के के उस रूम में कदम रखते ही वहाँ का माहौल बेहद ही खतरनाक हो जाता है। के के से बेहद ही डेंजरस वाइब आ रही थी। वहाँ बैठे सब लोग डर कैमरे काँप रहे थे। सबको के के कितना निर्दयी, बेरहम है पता था। अगर किसी ने के के को दिखा दिया या उसके साथ गद्दारी करने की कोशिश की तो के के उसको इतना तड़पता था कि वो मौत के लिए भीख माँगता था, पर उसको इतनी आसानी से मौत नसीब नहीं होती थी। वहाँ मौजूद सारे लोग के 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 वफादार साथी थी। सबने के के को अपनी वफादारी साबित की थी। के के ने भी इन सब के बारे में अच्छे से जान के ही इनको अपने इस मिशन में शामिल कर लिया था। पर उस हॉल में कोई ऐसा भी था जो कि के के का वफादार नहीं था, बल्कि किसी और का ही आदमी था, जिसके बारे में के के को खबर भी नहीं थी कि उसके सामने कोई खबरी है। उस इंसान के कपड़ों में एक खास तरह का माइक सेट किया था और कैमरा भी उस हॉल में क्या हो रहा है, क्या बातें, ये सब कोई बैठे बैठे देख और सुन रहा था। के के इस बात से अनजान अपने मिशन के बारे में उन सबसे डिस्कस कर रहा था कि कैसे प्लान या मिशन के अंजाम देना है। के के प्लान के मुताबिक दो दिन में वायरस इंडिया पहुँच जाएगा। इसके बाद वो इंडिया की पाँच सिटी यानी कि मुंबई, दिल्ली, चंडीगढ़, इंदौर और नागपुर में उस वायरस को उसे एक सिटी के सेंटर में प्लांट करना है, जिसको उन लोगों ने पहले ही डिसाइड किया है। उसके मुताबिक मुंबई में वायरस रेलवे स्टेशन पर प्लांट करना था, जहां काफ़ी भीड़ रहती थी। उसके बाद दिल्ली में वायरस दो जगह पर प्लांट होने वाला था, एक संसद भवन के आवर में और दूसरा एयरपोर्ट पे, चंडीगढ़ में गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर, इंदौर में बस स्टेशन में और आखिरी नागपुर में बिल्कुल शहर के बीचों बीच। नागपुर में वायरस ज़मीन पर प्लांट नहीं किया जाने वाला, बल्कि ये आसमान से पूरे नागपुर में फैलने वाला था। उसी के साथ जब ये वायरस बताई गई सारी जगह पर प्लांट किया जाने के बाद के के इसको अपने पास मौजूद रिमोट से ठीक आठवें दिन यानी कि आज से करीब छः तारीख को शाम के छः बजे पूरे पाँच सिटी में इस वायरस का धमाका करने वाला था। के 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 हाथ में मौजूद रिमोट के बटन के दबाते ही वायरस जिस चीज़ में रखा है वहाँ से धीरे धीरे लीक होना शुरू हो जाएगा।
कुछ ही सेकंड में वो वायरस उस जगह को कवर कर देगा। पर इसके साइड इफ़ेक्ट धीरे सामने आ जाएँगे और जब तक इस वायरस के बारे में पता चलेगा, तब तक बेहद देर हो चुकी होगी। इस वायरस ने करीब आधे इंडिया को कवर कर लिया होगा। के के इस बारे में सारी डिटेल अपने साथियों को बता रहा था, पर उतनी ही जितनी उन लोगों को जानना ज़रूरी था। के के ने अपने सारे पत्ते नहीं खोले थे, अभी उसके पास उसके कीमती और हुक्म एका मौजूद था, जिसके बारे में उसके सिवाय किसी को नहीं पता था। वहाँ मौजूद सारे लोग के के की बात सुनकर खुश हो गए। उन लोगों को किसी से कुछ भी मतलब नहीं था, उनको बस पैसों से मतलब था, जो उनको केके से मिल रहे थे। और इस वायरस का उनपर कोई भी असर नहीं होने वाला था। उन लोगों ने पहले ही उस वायरस का एंटीडोट ले लिया था और साथ में ही अपने फैमिली को भी एंटीडोट दिया था, इसलिए वो सब नीचित थे। उनको किसी बात का डर ही नहीं था। उन सबके अंदर की इंसानियत मर चुकी थी। वो लोग बस चंद पैसों के बदले अपना ईमान बेच दिए थे। के के ने उन सबको उन्हें क्या करना है ये सब बता दिया, जिसके बाद वो लोग वहां से चले गए। उस बड़े से हॉल में इस वक्त सिर्फ के के और कबीर ही मौजूद थे। सबके जाने के बाद कबीर आगे बढ़कर के के को गले लगा के कहता है, यार कितने दिनों के बाद मिल रहे हम, दिन कहना भी गलत होगा, साल कहना ही ठीक है, पूरे बीस साल हो गए तुमको मिले। तुमने तो उस हादसे के बाद बीस साल पहले ही इंडिया छोड़ दिया था। तुमको देखकर खुशी हुई। उद्धरण चिन्ह डॉट। के के उसकी बात पर कुछ नहीं कहता, बस मुस्करा देता है। के के ने इस वक्त अपने चेहरे पर लगाया हुआ मास्क निकल दिया था। वो उस वक्त कबीर के सामने बेनकाब था। अगर इस वक्त कोई उसको चेहरा देखता तो शौक हो जाते, आखिर इतने सारे चेहरे के पीछे असली के के कौन है। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, आप सबको आज का एपिसोड कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताना। कल मिलते हैं फिर एक नए एपिसोड के साथ। आगे क्या होगा जानने के लिए ज़रूर सुनिए कल का episode. Friends, thank you for watching episode 79 untitled chapter. अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि सबके जाने के बाद कबीर आगे बढ़कर केके को गले लगा के कहता है, यार कितने दिनों के बाद मिल रहे हम, दिन कहना भी गलत होगा, साल कहना ही ठीक है, पूरे बीस साल हो गए तुमको मिले। तुमने तो उस हादसे के बाद बीस साल पहले ही इंडिया छोड़ दिया था। तुमको देखकर खुशी हुई। उद्धरण चिन्ह डॉट। के के उसकी बात पर कुछ नहीं कहता, बस मुस्करा देता है। के के ने इस वक्त अपने चेहरे पर लगाया हुआ मास्क निकल दिया था। वो उस वक्त कबीर के सामने बेनकाब था। अगर इस वक्त कोई उसको चेहरा देखता तो शौक हो जाते, आखिर इतने सारे चेहरे के पीछे असली केके कौन है। अब आगे केके कबीर से बेहद ही सीरियस फेस के साथ कहता है, कबीर सब तैयार है ना, तुमको पता है ना तुमको आगे क्या करना है। अगर हमारा ये मिशन फेल हो गया तो हमारे पास प्लान बी है और उसे तुमको ही अंजाम देना है। बी केयरफुल। उद्धरण चिन्ह डॉट। केके को सीरियस देखकर कबीर भी बात की गंभीरता को देखते हुए उससे कहता है, डोंट वरी केके, सब सही हो जाएगा, तुम बस मुझ पे भरोसा रखो, मैं सब संभाल लूंगा।
उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर वो अपने सामने मौजूद विस्की की बोतल उठाकर ग्लास में डालकर केके के सामने करता है और एक खुद के लिए लेता है। दोनों ही अपने मिशन के फ़र्स्ट स्टेप को सफल होने के जश्न में विस्की पे रहे थे। तारानकन तारानकन तारानकन। रात के 12 बजे समुंदर के बीचों बीच एक शिप तेज रफ्तार से इंडिया की तरफ़ बढ़ रही थी। उस शिप के आजू बाजू सौ मीटर के रेडियस में बेहद सारी छोटी छोटी शिप थी जिसमें काले कपड़े और मास्क पहने बॉडीगार्ड थे जो कि उस बड़ी शिप को प्रोटेक्ट कर रहे थे। इतना ही नहीं, उस शिप को सिक्योरिटी इतनी टाइट थी कि उसके ऊपर चारों तरफ़ बेहद सारे काले कपड़े पहने बॉडीगार्ड पहरा दे रहे थे और उन सब के ड्रेस पर केके का लोगो लगा था। इसका यही मतलब थे वो केके के आदमी थे। वो बड़ी शिप पाँच मंजिला थी, उसके एक मंजिल पर कड़ी सिक्योरिटी थी। उसमें बेहद ही कीमती सामान इंडिया जा रहा था। उस पूरी शिप के आज बाजी के सौ मीटर रेडियस में दूसरी छोटी छोटी शिप तो थी ही बॉडीगार्ड से बड़ी, उसी के साथ उस पूरी शिप पर आसमान से नज़र रखी गई थी। के के इस वक्त उस ग्रीन महल में बने एक हाईटेक कंप्यूटर लैब में था जो इस वक्त उस पूरी शिप पर नज़र रखी हुई थी। उस रूम में दुनिया के सबसे लेटेस्ट कंप्यूटर थे, साथ में ही वहाँ पर काम करने वाले भी दुनिया के सबसे अच्छे हैकर में शामिल थे। उन लोगों ने सैटेलाइट के ज़रिए उस शिप पर नज़र रखी थी। के के उस रूम में उस शिप का लोकेशन और उसकी सिक्योरिटी चेक करता है। उसके बाद जब उसको सब ठीक लगा तो वो उस महल में बने अपने रूम में सोने के लिए चल गया। कबीर पहले ही वहाँ से निकल गया था। उस हाईटेक कंप्यूटर रूम में बैठे हुए सारे लोग बरकाई से उस शिप की हर एक मोमेंट को ऑब्जर्व कर रहे थे। उसी के साथ वो उस शिप के एक हज़ार मीटर रेडियस पर उस शिप को कोई धोखा तो नहीं, ये भी बारी चेक कर रहे थे। इस वक्त उनके सामने एक बिग स्क्रीन पर पूरा उस शिप के बाजू का समुंदर का दृश्य दिखाई दे रहा था। तारानकन तारानकन तारानकन। वही उस शिप के कुछ दूरी पर ही मतलब एक हज़ार मीटर रेडियस के पीछे इंडिया की तरफ़ से एक और शिप वहाँ पर थी, जो कि इस शिप के हर एक मोमेंट पर नज़र बनाए थी। उसमें जो भी कोई था उसको इस शिप के अंदर और बाहर की सिक्योरिटी के बारे में सब पता था। वो छोटी शिप बिल्कुल वैसी ही दिख रही थी जैसी कि के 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 बॉडीगार्ड की शिप थी, जो कि उस बड़ी से जहाज़ के इर्द गिर्द उसकी रक्षा के लिए तैनात थी। उस शिप में भी ब्लैक कलर के कपड़े पहने हुए ही लोग थे, सेम वैसे ही जैसे कि के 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 बॉडीगार्ड के थे। उन पर लोगो भी ठीक वैसा ही था, पर अगर कोई ध्यान से देखे तो वो लोगो नकली था। उस लोगो के नीचे और एक लोगो था। उस शिप में मौजूद एक पूरे ब्लैक कलर के कपड़े पहने एक इंसान उस शिप में मौजूद कंप्यूटर के सामने बैठ के उसमें कुछ कर रहा था। इस वक्त उस कंप्यूटर की स्क्रीन में ब्लैक स्क्रीन पर कंप्यूटर लैंग्वेजेस में कई कोड थे, जो कि हर एक सेकंड में बदल रहे थे। और उसके सामने बैठे हुए इंसान की उंगलियाँ भी उस बदलते कोड के साथ तेज़ी से उस कंप्यूटर के कीबोर्ड पर चल रही थी। अचानक उस इंसान की उंगलियाँ कीबोर्ड पर चलते चलते रुक जाती है। उसी के साथ कंप्यूटर की स्क्रीन भी ब्लैक हो जाती है, पर यह सिर्फ़ कुछ ही सेकंड के लिए थी। ब्लैक हुई स्क्रीन फिर से पहली जैसे हो गई, पर इस बार उस स्क्रीन पर कोई कंप्यूटर लैंग्वेज में कोड नहीं था, बल्कि किसी की इंफॉर्मेशन थी, जिसे देख के कंप्यूटर के सामने बैठे इंसान के चेहरे पे डेविल स्माइल आ जाती है। वो उस इंफॉर्मेशन को काफ़ी करके अपने सबऑर्डिनेट को सेंड करता है और उसको कुछ मैसेज लिखकर भेजता है।
वो इन्फॉर्मेशन कुछ ही पल में इंडिया में अपने कंप्यूटर के सामने बैठे इंसान के पास पहुँच जाती है। उसके बाद वो मैसेज भी जिसे पढ़ते ही उसके चेहरे पे भी डेविल स्माइल आ जाती है और वो उस मैसेज में जो करने को कहा गया था उस पर लग जाता है। उस शिप में मौजूद वो ईशान इन्फॉर्मेशन सेंड करने के बाद अपने लैपटॉप पर फिर से कुछ करने लगता है और कुछ ही समय में उसके सामने उसका रिजल्ट था। उसके कंप्यूटर की स्क्रीन पर उस बड़े जहाज और उसके आसपास में पहरा दे रहे छोटे छोटे जहाज की पूरी लाइव फुटेज चल रही थी। उस फुटेज को देखकर उसकी उस जहाज में मौजूद और इसके आसपास निगरानी कर रहे कुल मिला के बीस शिप में कितने बॉडीगार्ड मौजूद है, उन सारे बॉडीगार्ड की इंफॉर्मेशन विथ उनके पोजीशन के साथ उस इंसान को पता चल गई थी, जिसके चलते वो अपने एक आदमी को इशारा करता है। अपने बॉस के इशारे को समझ काले कपड़े पहना हुआ बॉडीगार्ड अपने जेब से अपना फ़ोन निकले, उसमें कुछ लिख के किसी को सेंड करता है। उसके उस मैसेज को सेंड करने के बाद कुछ ही मिनट में वहां पर बीस शीप आ जाती है, जिसमें वेल ट्रेन्ड बॉडीगार्ड थे। उन सब के पास ए के फोर्टी सेवन और भी बेजेट सारी लेटेस्ट गन थी। वो सारे बॉडीगार्ड को अब बस इंतजार था तो बस अपने बॉस के अगले ऑर्डर का। इधर उन सब का बॉस जब अपने सामने मौजूद कंप्यूटर की स्क्रीन पर अपने बॉडीगार्ड के शिप के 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 शिप के 1000 मीटर के रेडियस में देखता है तो उसके चेहरे पर खतरनाक एक्सप्रेशन दिखाई देते हैं, जो कि उसने पहने हुए काले मास्क के पीछे आसानी से छुप गए थे। वो अपने गार्ड के शिप को बड़े जहाज और उसके ऐसा पास की छोटी शिप को चारों ओर से घेरने को कहता है, वो भी उनसे 1000 मीटर की दूरी बना के। उसका ऑर्डर मिलते ही सारी शिप उस शिप को कुछ ही समय पूरी तरह से 1000 मीटर के रेडियस में घेर लेती है। उसके बाद अपने बॉस को थम्स अप थम्स अप का चिन्ह मैसेज सेंड करते हैं। इसका मतलब उनका काम हो गया है, अब बच्चा है तो बस उनके बॉस का अगला कदम। वो कंप्यूटर के सामने बैठा इंसान अपने गार्ड का मैसेज मिलते ही वो अब तक जिस कंप्यूटर के सामने बैठा था उसके सामने से उठकर दूसरे कंप्यूटर के सामने जाके बैठ जाता है और पहले कंप्यूटर पर उसका खास आदमी वहां पर बैठ जाता है। दूसरे कंप्यूटर पर बैठकर वो उसमें कुछ करने लगता है। लगभग दस मिनट के बाद उसको जो चाहिए था वो उसके सामने था। उसके सामने ठीक वैसा ही फुटेज चल रही थी जो कि इस वक्त उसके दूसरे कंप्यूटर में थी, पर फ़र्क बस इतना था कि पहले कंप्यूटर में जो फुटेज थी वो लाइव थी, पर दूसरे कंप्यूटर में जो थी वो डुप्लीकेट थी। वही फुटेज थी जो वो केके को दिखाने वाला था और उसके नाक के नीचे से उस बड़े शिप में जो बेहद ही कीमती था उसको चुराने वाला था। वो अपने चेहरे पे डेविल स्माइल करके अपने सब ऑर्डिनेट की तरफ देखता है। वो भी अपने बॉस को क्या चाहिए ये समझकर उसके हाथ में उसका लैपटॉप लाकर देता है। अपना लैपटॉप लेके बॉस उसमें कुछ कोड एंटर करता है। थोड़ी ही देर में उसमें एक के बाद एक कोड आने लगते हैं जो हर एक सेकंड के साथ चेंज हो रहे थे। उसी के साथ उस बॉस की उंगलियां भी उस लैपटॉप के कीबोर्ड पर तेजी से चल रही थी। उस शिप के उस कमरे में बस कीबोर्ड की आवाज़ आ रही थी। वो कमरा बेगेदी शांत था। वहां पर काम कर रहे लोग और बॉडीगार्ड भी अपने जगह पर शांत खड़े थे। सब एकटक लैपटॉप की स्क्रीन और अपने बॉस की उंगलियां जो कि इस वक्त उस लैपटॉप की स्क्रीन पर डांस कर रही थी। वो सब बेहद बेसब्री से रिजल्ट का इंतजार कर रहे थे और उनका ये इंतजार कुछ ही मिनट में ख़त्म हो जाता है।
बॉस ने इस वक्त उसको जो चाहिए था वो हासिल कर लिया था। उसके पास अब बस 20 मिनट थे अपने मिशन को कंप्लीट करने के लिए। वो जल्दी से ही अपने लैपटॉप को साइड करके अभी वो जिस कंप्यूटर के सामने बैठा था, उसने जो डुप्लीकेट फूटा चल रही थी, उसे सैटेलाइट पर फिट कर देता है। उधर जैसे ही इस शिप में काउंटडाउन चालू हुआ, वैसे ही ग्रीन महल में कंप्यूटर लैब में मौजूद लोगों के माथे पर पसीने की बूंद दिखने लगी। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, आप सबको आज का एपिसोड कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताना। एपिसोड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। कल मिलते हैं फिर एक नए चैप्टर के साथ। आगे क्या होगा जानने के लिए ज़रूर सुनिए कल का episode. Friends, thank you for watching.